भारत सरकार ने देश के 14 राजियों में 32 ग्राम पंचायतों का चयन किया है आपको बता दे कि मध्यप्रदेश में भी 2 ग्राम पंचायते शामिल है जिसमें ग्राम पंचायत मुर्वास एक है इसी उशना के तहट भारत सरकार गावों को तकनी के रूप से कैसे विक्सित किया जाए इस पर काम कदरी है ताकि 2047 तक भारत की ग्राम पंचायतों को शहरी शेत्रों की तरच पर पूरी तरह से विक्सित किया जा सके और इसी सिलसले में स्कूल आफ प्लानिंग एंड आर्किटेक्चर भूपाल से एक प्रतिनी दिमंडल नहीं ग्राम पंचायत मुर्वास का दौरा किया और इनी के साथ पंचायत राज संचानले भूपाल से आये हुए आयोक्त सुदीव जैन ने अपने विचाव रखते हुए कहा कि ग्राम पंचायतों को अपनी स्वैम की आय बढ़ाने के लिए हर हाल में ग्रामीडों से टाक्स वसूल करना ही होगा अनिता बिना टाक्स के ग्राम पंचायतों का विकास संभव नहीं है लटेवी से शफीक खान के विपॉर्ट पंचायतों के कर अकिले के माध्यम से हम इतना बड़ा प्रोजेक्ट तैयार नहीं कर सकते नहीं इस सरकार को आर्थेक रूप से जब तक हमारे लिए सायोग नहीं मिलेगा यह संभव नहीं है यह सर्वे जो है हम देख रहे हैं गाओं में क्या सुविधाएं हैं क्या सुविधाएं नहीं है उसका सर्वे हम कर रहे है क्योंकि गाओं का जो है पाइलेट प्रोजेक्ट कर रहे हैं, जनता को ये फाइदा होगा क्यों ने सुईधाएं पता मिलें इसे और हम ये बताएंगे कि गाउं का किस तरह से हम अच्छी तरह से विकास कर सकते हैं, ऐसे कभी भी हम कहीं पे भी कोई चीज बना लेते हैं तो उस तरह कर नहीं एक सुन कि अच्छी निए तरह को हम साइन्टिक स्टाडी करके और लोगों से पूशताश कर कि किस जमीन में क्या चीज उनको चैहिए उप आच्छी लगेगी उस मतलब रहे इस जमीन में अपनी पांचात को से अच्छी बिक्रिमेंट तेर इस पनचात को चुनी वहीं है, इस में अच्छी अच्छा बेकाथ सुषाके, अच्छी सड़के बने, अच्छी स्पूज बने, बाटर नेविल के लिए, कालाप, शेक डेम्स, यह इस वबादें के सुभीदायों के लिए, मैं मुपास आई हैं, अच्छा संचादें से.